Hello friends, welcome back to my bloominlife channel. आज मैं आपके साथ mix veg salad की रेसिपी शेयर करूंगी, वो भी मेरे अंदाज में। हम सभी जानते हैं कि हमें अपनी डाइट में salad का सेवन ज़रूर करना चाहिए, जो बहुत हेल्दी होता है। तो चलिए देखते हैं हमने mix veg salad कैसे बनाया है। salad बनाने के लिए हमने हाफ पत्ता गोभी, एक खीरा, एक गाजर और एक Onion लिया है। अब हम इन सभी चीज़ों को लंबी लंबी स्लाइस में कट करेंगे। क्वांटिटी आप अपने अकॉर्डिंग ऊपर नीचे कर सकते हो। तो ये देखो, ये हम पत्ता गोभी को लंबी लंबी स्लाइस में कट कर रहे हैं। लंबी स्लाइस में कट करने से salad दिखने में बहुत ही ज़्यादा सुंदर लगता है। तो देखो, हमने सभी को लंबी स्लाइस में कट कर दिया है। इसी तरह हमने गाजर, प्याज और खीरे को भी लंबी स्लाइस में कट कर दिया है। देखो, गाजर को भी हमने देखो कितनी पतली पतली स्लाइस में कट किया है, लंबी और पतले। तो आपको भी इसी तरह करना है। खीरे को भी हमने लंबा पतला किया है और देखो पत्ता गोभी को भी हमने लंबी और बारीक स्लाइस में कट कर दिया है। अब हम पत्ता गोभी लेंगे और इसमें हम 1 spoon नमक ऐड करेंगे और इसको अच्छे से मिक्स कर देंगे। ऐसे करने से पत्ता गोभी काफ़ी सॉफ्ट हो जाती है। अब हम इसमें हाफ नींबू का रस ऐड करेंगे। तो ये हमने हाफ नींबू का रस ऐड कर दिया है। इसको भी हम अच्छे से मिक्स कर देंगे। तो देखो, ये हम अच्छे से मिक्स कर रहे हैं। अब हमें इसको 10 मिनट्स के लिए ऐसे ही छोड़ देना है। 10 मिनट्स के बाद फिर हम चेक करेंगे। तो देखो 10 मिनट्स हो गए हैं। अब मैं आपको दिखाती हूँ, पत्ता गोभी बहुत ज़्यादा सॉफ्ट हो गई है। अब हम इसको निचोड़ेंगे। पत्ता गोभी ने देखो अपना सारा पानी छोड़ दिया है। तो नींबू और नमक डालने से पत्ता गोभी सॉफ्ट भी हो जाती है और जितना पानी है एक्स्ट्रा पानी पत्ता गोभी में वो सब अलग हो जाएगा। अब हम इसको निचोड़ेंगे और एक बाउल में रख देंगे। तो हमको सभी पत्ता गोभी को निचोड़ कर बाउल में रखना है ताकि इसका जितना भी पानी है वो अलग हो जाए। तो हमको इतना टाइट नहीं निचोड़ना है, हल्के हाथों से ही इसको निचोड़ना है। अब पत्ता गोभी इतनी नरम हो गई है कि वो देखो टूट भी नहीं रही है। तो इस तरह हम पूरा पत्ता गोभी को निचोड़ कर एक बाउल में रख देंगे। तो बाउल में हमने सभी वेजिटेबल भी रखी हुई है, पत्ता गोभी भी हमने इसमें डाल दिया है। देखो लग रही है ना कितनी टेम्पटिंग। आप अपने अकॉर्डिंग इसमें और वेजिटेबल भी ऐड कर सकते हो जो भी आप खाते हो, जैसे टमाटर हो गया, बीटरूट हो गया, रेडिश हो गया, जो भी आपको मिले या फिर जो आप लेते हो। अब हम इसमें दही ऐड करेंगे 2 spoon. फिर हम इसमें मिर्च ऐड करेंगे half teaspoon, chilli flakes half teaspoon, नींबू का रस 1 spoon, हरा धनिया एक छोटा सा बॉल, नमक हाफ टी स्पून और काला नमक भी हाफ टी स्पून। फिर हम इसमें काली मिर्च ऐड करेंगे, ये भी हम हाफ टी स्पून के करीब इसमें ऐड करेंगे। तो ये सभी चीज़ें हमने ऐड कर दिया है। अब हम इसको मिक्स करेंगे। देखो ये हम बहुत अच्छे से मिक्स कर रहे हैं। देखा आपने कितना इजी है salad बनाना। हम इसको अच्छे से मिक्स करेंगे और salad बनकर देखो रेडी हो गया है। ये खाने में बहुत ही ज़्यादा स्वादिष्ट होता है। आप भी इस salad को ज़रूर ट्राई करना। जब भी आप salad को सर्व करो तभी आपको ये सब चीज़ें डालना है, उससे पहले आपको डालकर नहीं रखना है। तो देखो अब मैं salad को सर्व कर रही हूँ।
एक प्लेट में। तो देखा आपने, दिखने में भी कितना सुंदर लग रहा है और खाने में तो ये बहुत ही ज़्यादा स्वादिष्ट होता है। अगर आप डाइट में हो तो आप इसको लंच में या डिनर में ले सकते हो। आप यदि वन बॉल salad लंच में लोगे तो आपको और कुछ खाने की ज़रूरत ही नहीं पड़ेगी, आपको पेट काफ़ी भरा भरा लगेगा। तो अगर आप डाइट में हो तो इस salad को ज़रूर ट्राई करना। तो अगर आपको आज की salad की रेसिपी अच्छी लगे तो प्लीज़ लाइक करना, सब्सक्राइब करना मत भूलना, बेल आइकन को प्रेस करना, जिससे आपको मेरी आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन मिलता रहे। And see you guys in the next video.